Good morning and assalamu alaikum dear students, hope you all are very well, today I am going to deliver lecture to class 2, subject is computer, lesson number 6 on page 53, name of your lesson is more about paint, more about paint, जैसे कि हमने previously दोनों lectures में देखा था, हमने paint के बारे में पढ़ा था, अभी भी same lecture है, हम page number 53 पढ़ेंगे, अगर आपको याद हो तो मैंने, आप लोगों को बोला था, कि आप अपने computer को use करें, और उसमें drawing करें, जिस तरह जिस तरह मैंने बताया था, आप लोगों ने किया, जिन्होंने नहीं किया, वो आज करें, ताकि आपके knowledge में इदाफा हो, आपको practically भी समझाए, कि आप लोग क्या कर रहे हैं, इसलिए ये आप जरूर करें, ये आपकी activity है, हम आज के lecture में आते हैं, 53 पर, page number, यहाँ अगर किसी को याद हो, तो मैंने ये बताया था, ये क्या ह है, इसको क्या बोलते हैं, इस पूरे box को, ribbon, ribbon, यहाँ पर, जितनी भी ये चीजे हैं, उनको क्या बोलते हैं, ये जितने भी options हैं, उनको क्या बोलते हैं, icon, icon, जिसको आता है, very good, जिसको नहीं आता, मैं फिर से बता रही हूँ, कि इसको icons बोलते हैं, आप लोग इसको रखो, जब मैं पूछूँँगी तो फिर आप लोगों ने मुझे बताना है सही है, आज हम ये पढ़ेंगे, सारे सिंबल्स इनको क्या कहते हैं और इनका क्या काम है ठीक है, यहां पर मैंने क्या किया है यहां मैंने बनाए है सिंबल्स, और बताया है in symbols के name यहां पर सबसे पहले symbol में आप देखेंगे तो यह है pencil pencil कभी real life में देखी है रोज़ आप उससे काम करते हैं यह देखी यह है मेरी pencil यहां पर भी कुछ same इस shape की pencil दी गई है और उसका नाम भी pencil है और आप उससे भी लिखते हैं या कुछ भी draw करते हैं जिससरह हम normally अपनी pencil से काम करते हैं यहाँ second option है आपका eraser आपके अक्सर pencil की back side पर भी eraser होता है जिससे आप rub कर लेते हैं यह आपके पास वो छोटा सी eraser होता है न eraser rub करने के लिए स्वाल होता है symbol वो ही है यहाँ पर है एक option paint का यहाँ पर आप क्या करते हैं कि कोई भी color को select करते हैं और वो पूरा color आप use कर सकते हैं painting के लिए यहाँ पर color picker यहाँ से आप कोई भी color इस symbol को color picker कहते हैं इस से आप कोई भी color pick कर सकते हैं इस symbol वो कहते है text मतलब अगर आपने computer में draw के इलावा कुछ लिखना भी हो तो आप text के option को अपने mouse के जरी क्लिक करेंगे तो आप text कुछ भी कर सकते हैं कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ last आपको दिया गया है यह magnification glass दिया गया है और यह magnify करने का मतलब होता है किसी भी choice को zoom करना जैसे देखें मैंने अभी वीडियो में किया है ना zoom और zoom इसका मतलब है magnify करना आप देखोंगे मैं zoom out कर रही हूँ सही है ना तो computer में भी अगर आपने इस तना से करना हो जिस तना मैंने अभी किया था ऐसे देखें clear नजर आया ना आपको उस तना से आप computer में भी कर सकते हैं इस option को click करने के बाद अभी यहाँ पर हम देखेंगे किस का क्या मतलब होता है pencil के जरीए आप कोई भी line draw कर सकते हैं eraser के साथ आप कुछ भी मिटा सकते हैं कर सकते हैं color paint के जरीए आप किसी भी picture को color कर सकते हैं color picker क्या होता है pick a color from a picture and use it for drawing कोई भी picture से आप color click कर सकते हो और फिर आप उसको अपनी drawing में या जो आपने draw किया है उस पर color कर सकते हो यहाँ text का मतलब कि आप picture में या कहीं पर भी आप कुछ भी लिख सकते हो magnification मैंने आपको भी बताया है magnifier क्या होता है यह चीज़ zoom करना किसी भी चीज़ को simple word में जैसे आपको समझ आती है magnifier करना ठीक है इसमें क्या होता है आपको जितने भी smaller objects हैं वो आपको बड़े नज़र आते हैं ठीक है यह काम आप लोगों ने book पर ही देखना है copy में नहीं करना अभी कुछ भी यह सिर्फ आपको समझाने के लिए यह आपने याद रखना है कि भई pencil किस काम के लिए आती है color picker किस काम के लिए होता है यह ज़स्ट आपने अपने mind में रखना है ताकि जब मैं पूछू जब आप लोग आए मैं आप से पूछू तो आपको आता हो और जिसको नहीं आता वो भी सीखे कि भई क्या क्या चीज़े क्या क्या symbol और किस किस चीज़ों के लिए use होती है Thank you very much